सो सब गाइस, क्या हाल चाल है। आज की वीडियो में हम लेके आ चुके हैं साउंड ड्रम वन, जो कि प्रोट्रोनिक्स की तरफ से आता है और ये ब्लूटूथ स्पीकर है, टोटली टी डब्ल्यू एस है, यानी कि इसमें कोई भी वायर नहीं लगती, टोटली वायरलेस सिस्टम है ये। और इसके अंदर जो है क्या क्या फीचर्स है ये सब की बातें करने वाला हूँ और जो आपको इसका रिव्यू भी देने वाला हूँ, क्या ये वर्थ इट है कि नहीं आपके लिए, और ये आपको कितने का पड़ेगा और आपको जो है इसे कैसे ख़रीदना है, और इसमें जो है अलग अलग वेरिएशंस भी आते हैं, तो आपको कौन सा वाला ख़रीदना है, तो मैं ये आपको पूरा बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's roll guys.
So guys देखिए, ये हमारे पास साउंड ड्रम का प्रोट्रॉनिक्स का साउंड ड्रम वन, और ये जो है कुछ इस तरीके का है। और ये बताऊँ कि मेरे को 1299 का मिला था। ये मैंने ऑनलाइन ख़रीदा था, तो ऑनलाइन इसकी प्राइस ये थी, ऑफलाइन मेरे को कहीं स्टोर पे मिला नहीं, दैट्स वाई मुझे ऑनलाइन ख़रीदना पड़ा। मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ कि ऑफ़लाइन ही ख़रीद लूँ, क्योंकि ऑफ़लाइन में रेट जो है काफ़ी अच्छे होते हैं और जो है जो रेट रहते हैं वो काफ़ी सही रहते हैं, लेकिन ऑनलाइन में थोड़े से यहाँ पे आपको महंगे दिखाई देंगे, इसलिए मैं जो ऑफ़लाइन प्रेफर करता हूँ। तो देखो यार, आ, लेकिन मेरे को मिला नहीं तो मैंने जो है ऑनलाइन ही ख़रीद लिया। तो देखो इसके अंदर आपको जो है सबसे पहले ये डाटा केबल चार्जिंग के लिए दिया जाता है। उसके अंदर जो है आपका इस तरीके का प्रोटोनिक्स का साउंड ड्रम वन होता है, मेटेलिक फिनिश इसके अंदर दी गई है आपको। और देखते हैं इसके अंदर क्या दिया गया है। तो आपको इसके अंदर और मिलेगा एक वारंटी कार्ड, और यहाँ पे एक आपको जो है इसके यूज़र मैनुअल भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब यूज़र मैनुअल भी इसकी जो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि इसके अंदर सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। तो एक बार यूज़र मैनुअल ज़रूर से पढ़ लेना, आपको सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी। रीसेट कैसे करना होता है ये जो है इसमें अलग से बताया गया, तो ये काफ़ी सही यूज़र मैनुअल है। बाकी इसके जो है क्यू आर कोड को स्कैन करके आप अपने जो है रजिस्टर भी कर सकते हो अपने अपने प्रोडक्ट को, तो वो भी सही रहेगा, वारंटी भी आपको मिल जाएगी। तो इस तरीके का यहाँ पे आपको टाइप सी का यहाँ पे आपको चार्जिंग केबल दिया गया है, जिसका इस्तेमाल आपको इसको चार्ज करने में यहाँ पे लगाना है। तो यार देखो जो है इसकी मेटेलिक फिनिश दी गई है और नीचे ग्रिप भी दी गई है। और देखो ये जो ग्रिप है काफ़ी सही है, और इसके अंदर जो है अलग-अलग फीचर्स हैं। तो सबसे पहले इसे ऑन करोगे तो यार यहाँ पे काफ़ी सारे आपको फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो अभी मैं आपको इसके फीचर्स का भी बारे में बताने वाला हूँ। तो देखो सबसे पहले इसको ऑन करते हैं, तो जैसे ही ऑन होता है तो यहाँ पे ब्लू कलर की लाइट भी आपको शो हो रही होगी, ये देखो जलती है। और यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट मोड्स भी हैं। ये देखो ये साउंड को कम ज़्यादा करने वाला है, और अगर यहाँ से मोड चेंज करते हो तो यूएसबी आपको लगा के यहाँ पे कर सकते हो। यहाँ पे रेडियो मोड है और यहाँ पे जो है नॉर्मल ब्लूटूथ मोड, तीन मोड इसके अंदर दिए गए हैं। और यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको एक स्टॉप करने का बीच में यहाँ पे बटन दिया गया है, एक साइड प्लस का बटन दिया गया है, एक साइड माइनस करने का बटन यहाँ पे दिया गया है। तो आप जो है इसको कर सकते हो। और अगर ये जो स्टॉप करने वाला बटन है वो आप एफ एफ रेडियो उसके ट्यूनिंग करने में भी यूज़ कर सकते हो, उनके चैनल्स को ट्यून करने में आप जो है यूज़ कर सकते हो।
और यहाँ पे जो है स्पीकर इसका काफ़ी अच्छा है, मैंने इसका यूज़ करके देखा है। बेस मेरे को थोड़ा सा लो लगा और इसकी क्या डिसएडवांटेज एडवांटेज है उस पर भी वीडियो बना रखी है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वो भी चेकआउट ज़रूर से कर लेना। और इसको पीछे से आप खोलोगे तो यहाँ पे एक आपको चार्जिंग के लिए पोर्ट दिखाई दे रहा होगा और एक यूएसबी ड्राइव के लिए एक पोर्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पे जो एक आपको कवर ये पीछे उसका भी दिया गया है कि जो है आपके पॉल्यूशन आपके सॉरी पॉल्यूशन कह रहा हूँ, आपकी धूल मिट्टी जो है आपके आ, का उसके अंदर ना जाए चार्जिंग पोर्ट के अंदर, तो ये भी मेरे को काफ़ी सही लगा। प्लस में आपको ये वाटरप्रूफ नहीं दिया गया है, तो यार ये भी थोड़ी सी मेरे को गलत लगा। मैंने इसका जो पूरा एडवांटेज और डिसएडवांटेज का वीडियो मैंने बना रखा है जो कि डिस्क्रिप्शन में है, लिंक उसकी है, तो उसको चेकआउट करना मत भूलना। और जो है क्योंकि आपको इसमें सिर्फ अनबॉक्सिंग देखने को मिलेगी, अगर पूरा फुल रिव्यू चाहिए कि आपको इसके अंदर डिसएडवांटेज एडवांटेज क्या है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में वाली वीडियो ज़रूर से देख लेना। इसमें मैंने इसकी एक लुक दिखाई है खाली बस। तो आप देखो इसके अंदर यूज़र मैनुअल जो है आप उसको पढ़ लेना, क्योंकि इसके अंदर एक बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बताई गई हैं, पूरा इसको एक्सप्लेन किया है। तो इसका यूज़र मैनुअल मेरे को काफ़ी सही लगा लिटरली कि मतलब काफ़ी अच्छा था, इसमें सारी डिटेल यहाँ पे बताई गई थी यूज़र मैनुअल्स के अंदर। और मैं बताऊँ अगर आप इसको ऑफलाइन परचेज़ करते हो तो इसका रेट आपको मेरे को अभी पता नहीं है, लेकिन ये जो ऑनलाइन में तो बारह सौ निन्यानवे का आपको दिया गया है। और ये बताऊँ इसके अंदर आप जो है दो स्पीकर्स को इनके अलग-अलग सेम मॉडल के अलग-अलग स्पीकर्स को कनेक्ट करके जो है आप उसका और भी ज़्यादा साउंड यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। तो ये भी एक सही चीज़ मेरे को लगी कि आप जो है अलग-अलग स्पीकर्स सेम मॉडल के यहाँ पे इसके कनेक्ट करके यहाँ पे आसानी से आप जो भी है यहाँ पे बजा सकते हो इसको, मतलब जो भी आपको यूज़ करना है आप यूज़ कर सकते हो। और देखो ये नाइन what का हमको जो है ये इसकी आउटपुट साउंड की आउटपुट हमें मिल रही थी और ये वन ईयर की वारंटी इसके अंदर दी गई है। तो यार देख सकते हो कि आपको इसके अंदर नाइन what का आउटपुट मिलता है, तो काफ़ी सही आउटपुट मिल जाता है इस प्राइसिंग रेंज में। लेकिन जो है इसकी वारंटी भी आपको वन ईयर की मिलती है, लाउड एंड क्लियर लिखा है, लेकिन जो इसका बेस थोड़ा सा कम है। फुल डिसएडवांटेज एडवांटेज की वीडियो मैंने बना रखी है जिसमें हर चीज़ के बारे में बात की है मैंने, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर से चेकआउट कर लेना। टाइप सी चार्जिंग है, मैंने पहले बता दिया। दो हज़ार एम एच की बैटरी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी और आठ से दस आवर का यहाँ पे प्लेबैक टाइमिंग आपको देखने को मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा इसका कम है, ये आपको छः से सात आवर का मिलेगा, आठ से दस आवर नहीं मिलता है अगर आप हंड्रेड परसेंट पे इसके वॉल्यूम पे चलाते हो तो। अगर आप थोड़ा कम करके चलते हो तो अगर आप सेवेंटी फाइव सिक्सटी परसेंट पे वॉल्यूम पे चलाते हो तो यार आपका जो है ये एट से टेन आवर दे देगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक Share Subscribe करना मत भूलना। तब तक इस वीडियो में इतने गाइस, कोई दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, Instagram पे फॉलो कर लो। तब तक इस वीडियो में इतने, बाय गाइस।